नमस्कार दोस्तों, तो ये कवायद बहुत टाइम से चल रही थी, मतलब पिछले 48 घंटों से चल रही थी कि दिल्ली का सीएम एक्चुअल में होगा कौन। अब arvind kejriwal जी ने तो इतनी बड़ी अनाउंसमेंट कर दी है, लेकिन अब दिल्ली का सीएम बनेगा कौन, तो बहुत सारे नाम उसमें सामने आ रहे थे। जो नाम सबसे ज़्यादा प्रमुखता से और अपोजिशन जिस नाम को सबसे ज़्यादा, आ, जो है वो पुच कर रहा था, वो नाम था arvind kejriwal जी की वाइफ यानी कि सुनीता केजरीवाल जी, जो कि बहुत तेज़ी से पॉपुलर हुई थी arvind kejriwal जी की जेल जाने के बाद, और जिस तरीके से उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की थी तो काफ़ी इंपैक्टफुल लेडी की तरह वो सामने आई थी। तो इसलिए कहा जा रहा था कि शायद arvind kejriwal शायद अब ये जो पूरी पावर है सीएम की, इसको बाहर नहीं जाने देंगे पार्टी में, इसको वो अपने घर में ही रखेंगे और अपनी वाइफ सुनीता केजरीवाल जी को वो दिल्ली का सीएम बनाने की कोशिश करेंगे। बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ और मैं कहता हूं कि ये arvind kejriwal जी द्वारा एक और मास्टर स्ट्रोक जो है वो खेल दिया गया है। अब arvind kejriwal जी ने अपनी ही पार्टी की लीडर और अपनी बहुत क्लोज कॉन्फिडेंट, इनको आप पहचानते ही होंगे, atishi marlena, उनको अब दिल्ली का सीएम बनाने का प्रपोज कर दिया। और अगर arvind kejriwal जी ने प्रपोज कर दिया है तो ऑलमोस्ट आप समझ लीजिए कि atishi marlena जो हैं वो ऑलमोस्ट सीएम बन ही चुकी हैं। यहाँ पर arvind kejriwal जी ने आपको पता ही है कि अचानक से जेल से बाहर आते ही उन्होंने मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए बोला कि भाई मैं अगले 48 घंटे में रिजाइन कर दूंगा, और उनके ऊपर दिल्ली लिकर स्कैम का जो है वो केस चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट ने उनको बेल ग्रांट की है। इस चीज़ के बारे में हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, इस केस के बारे में भी और सुप्रीम कोर्ट की बेल के बारे में भी। सुप्रीम कोर्ट ने जो अपनी बेल में बहुत सारी कंडीशंस रखी हैं, तो अपोजिशन और बीजेपी इन लोगों का कहना यह है कि ये जो कंडीशंस रखी है सुप्रीम कोर्ट ने, उसकी वजह से ही arvind kejriwal जी ने रिज़ाइन कर दिया, क्योंकि वो वैसे भी काम तो कर नहीं पाएंगे, वो सेक्रेटरिएट जा नहीं पाएंगे, फाइल पर साइन कर नहीं पाएंगे, तो फिर किस बात का कुर्सी और किस बात के सीएम, और एक धब्बा और लेकर के बैठेंगे कि देखो सत्ता का इनको कितना लोभ है कि ये बैठे हुए कुर्सी पर, ये कुर्सी छोड़ने को तैयार नहीं जबकि इनके ऊपर इतने केसेस हो चुके हैं। तो उसको सब कुछ सारे सिनेरियोज को, और वो मतलब बहुत आ, क्या कहते हैं उनको, बहुत नया नया पॉलिटिक्स में कोई पर्सन तो है नहीं arvind kejriwal, वो अन्ना हजारे मूवमेंट से निकले हुए व्यक्ति और उसके पहले वो आईआरएस ऑफिसर, तो वो सारा दुनिया भर का एक्सपीरियंस आप जोड़ लीजिए और उसके बाद दिल्ली का सीएम होने का एक्सपीरियंस अलग जोड़ लीजिए आप दो बार, तो वो सारी चीज़ें arvind kejriwal जी के पास हैं ही। तो उन्होंने पूरा अपना कैलकुलेशन बिठा करके रिज़ाइन कर दिया, कहा कि भाई 48 घंटे में मैं रिज़ाइन दे रहा हूँ। उसके बाद उन्होंने इंपॉर्टेंटली रिज़ाइन देते टाइम इन्होंने लेफ्टिनेंट गवर्नर को एप्लीकेशन भी भेज दी है टाइम मांगने के लिए, और रिज़ाइन करने के टाइम उसके, उसके बाद उन्होंने आतिशी का नाम यहाँ पर प्रपोज कर दिया, तो अब वो दिल्ली की सीएम बनेंगी। इंपॉर्टेंट ये है कि arvind kejriwal जी ने कहा क्या है। उन्होंने कहा है कि अब मैं तब तक कुर्सी पे नहीं बैठूंगा जब तक कि जनता अपना ऑनेस्टी सर्टिफिकेट हमें नहीं दे सकती, दे देती है। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि arvind kejriwal ये नहीं सीख कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का केस ख़त्म हो या केस में ये बाइज्जत बरी हो जाएं या ये सारी चीज़ें वो सीख ही नहीं कर रहे हैं। वो क्या सीख कर रहे हैं, वो यहाँ पर जनता का ऑनेस्टी सर्टिफिकेट सीख कर रहे हैं। और जनता आपको कैसे ऑनेस्टी, किसी नेता को जनता ऑनेस्टी सर्टिफिकेट कैसे देती है?
जाहिर सी बात है कि अगर चुनाव होंगे, उस चुनाव में जब आपको दोबारा से जिता दिया जाएगा तो मतलब जनता का आपको ऑनेस्टी सर्टिफिकेट मिल गया है। That means what Arvind Kejriwal ji is seeking, it is he is seeking re election, यानी कि aam aadmi party चाहती है कि दिल्ली में जल्दी से जल्दी री इलेक्शन हो जाए। और ये बात हमने पिछली बार भी करी थी ना कि देखो aam aadmi party और अरविंद केजरीवाल जल्दी से जल्दी ये चाहेंगे कि यहाँ पर री इलेक्शन हो जाए, क्योंकि जो अभी सिंपैथी वोट गार्नर करने का टाइम है वो टाइम निकल जाएगा अदरवाइज। अगर फरवरी में अगले साल होते हैं इलेक्शन तो तब तक लोग भूल जाएंगे इस चीज़ को। अरविंद केजरीवाल जी को बेल मिली गई है, वो बाहर भी आ जाएंगे, अपनी पावर भी एक्सरसाइज नहीं कर पाएंगे और इस पूरे एपिसोड को वो एनकैश भी नहीं कर पाएंगे। जैसे अभी एक नैरेटिव खड़ा किया गया कि भाई देखो जो भी अपोजिशन के खिला-, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ बोलता है अपोजिशन का लीडर, उसको उठा करके ये लोग जेल में बंद कर देते हैं। इसमें तमाम नेताओं का उन्होंने नाम भी लिया, अरविंद केजरीवाल जी को जेल में बंद कर दिया, हेमंत सोरेन को जेल में बंद कर दिया, मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, आप you name it and all these leaders were in jail. तो इसको इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से एक पूरा नैरेटिव खड़ा किया है। अब अगर उस नैरेटिव को इनकैश ही नहीं किया तो उसका फ़ायदा कुछ नहीं होगा। तो उसको इनकैश करने के लिए इनको चाहिए कि दिल्ली में जो फरवरी 2025 में इलेक्शन शेड्यूल्ड हैं उनको हम जल्दी से जल्दी करवाएं। और देखिए वही एग्जैक्टली हुआ जो हमने पिछले वीडियो में बात करी थी कि अरविंद केजरीवाल जी ने इलेक्शन कमीशन से अर्ज किया है कि भाई आप दिल्ली में नवंबर तक ही इलेक्शंस करवा दो, और ताकि जो ये सिंपैथी वोट अभी अच्छा खासा गार्नर होने, जो अच्छा खासा सिंपैथी वोट अभी बन रहा है वो अच्छी तरीके से गार्नर हो पाए। अब यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा कि ये पूरा एपिसोड चल क्या रहा है। देखो दिल्ली में भी पिछले कुछ टाइम में बहुत उठापटक हुई है। एक तो दिल्ली लिकर स्कैम केस जो है वो बहुत बड़ा एक धब्बा लग गया है aam aadmi party के कई सारे लीडर्स के ऊपर। वैसे भी कई सारे लीडर्स के ऊपर जो है वो केस चल रहे हैं अलग-अलग करप्शन के। दिल्ली के बड़े बड़े लीडर्स, अमानतुल्लाह खान जैसे लीडर्स जो हैं उनके ऊपर भी करप्शन के केसेस चल रहे हैं। तो थोड़ी सी जो नैया है ना वो थोड़ी सी डूबती हुई नज़र आ रही है। और जो लोकसभा के इलेक्शन के रिजल्ट्स आए वो बहुत ही डिसअपॉइंटिंग थे aam aadmi party के लिए। हालांकि लोकसभा में aam aadmi party का वैसे भी कोई बहुत बड़ा ऐसा नहीं है कि कोई बहुत बड़ा वोटिंग परसेंटेज होता है, लेकिन दिल्ली में तो मतलब इनफैक्ट लोगों का पॉपुलर ओपिनियन aam aadmi party की तरफ रहना चाहिए था, जो नहीं रहा। तो इसकी वजह से इन सारी चीज़ों को कैलकुलेट करके उनको समझ में आ रहा है कि सिंपैथी वोट की अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, अदरवाइज़ मामला गड़बड़ हो सकता है। और इसीलिए चाहते हैं कि नवंबर में चुनाव दिल्ली के अंदर में करवा दिए जाएँ। अब आतिशी जी का जो नाम है वो aam aadmi party की एक मीटिंग बुलाई गई और उस मीटिंग में अरविंद केजरीवाल जी ने जब नाम प्रपोज कर ही दिया है तो आप समझ लीजिए कि अरविंद केजरीवाल खुद ही पूरी aam aadmi party हैं, तो यूनानिमस डिसीजन ही हो गया। तो सारा वो यूनानिमस डिसीजन लेकर के आतिशी जी को दिल्ली का सीएम बनाए जाने के लिए सबने अपनी मुहर उसमें दे दी है।
अब यहाँ पर aam aadmi party के बड़े लीडर का मैं एक स्टेटमेंट आपको दिखाना चाहता हूँ, आप बताना इसका कितना मतलब है। अब गोपाल राय जो कि aam aadmi party के बड़े लीडर में आते हैं, उन्होंने कहा कि देखो पीएम है जो और बीजेपी जो है वो खुद मिल करके aam aadmi party को ख़त्म करना चाहती है और इसीलिए इन लोगों ने हमारे सीएम को जेल में एक फर्जी केस लगा करके जेल में डाल दिया। तो देखो एक बहुत बड़ा सवाल था ना कि भाई जब इनको रिजाइन ही करना था तो बाहर आकर के ये पॉलिटिकल स्टंट क्यों किया? एक तरीके का पॉलिटिकल स्टंट हो गया ये तो कि वो बाहर आकर के फिर रिजाइन कर रहे हैं, वो अंदर से ही रिजाइन कर देते, जब उनको सत्ता का लोभ है ही नहीं तो वो अंदर से बैठे बैठे रिजाइन कर देते, इसमें क्या दिक्कत थी? तो इसमें गोपाल राय जी ने पूरा उस चीज़ को समझाया है कि देखो बीजेपी ना हमारी सरकार को गिराने की कोशिश कर रही थी और अगर हमारे नेता यानी कि हमारे सीएम arvind kejriwal जी अंदर मतलब जेल में रह करके रिजाइन कर देते तो बाहर पार्टी पूरी बिखर जाती और यही तो बीजेपी चाहती थी और ये बीजेपी के लोग कह रहे थे कि आप रिजाइन करो रिजाइन करो, इसीलिए उस टाइम पर उन्होंने रिजाइन नहीं किया, वो बाहर आए और बाहर आने के बाद सारे कैलकुलेशंस करने के बाद उन्होंने रिजाइन किया और अब atishi marlena को उन्होंने दिल्ली का सीएम चूज कर लिया है। तो ये ऐसा नहीं कि ये कुर्सी atishi marlena जी को मिल गई है, ये कुर्सी अभी भी arvind kejriwal जी की है क्योंकि लोगों ने उनको अपना सीएम चुना था और दोबारा जब इलेक्शंस होंगे तो मतलब हर पार्टी के aam aadmi party के लीडर पर री इलेक्शन का राग जो है वो अब आप लापते हुए सुनना सुनोगे। आप कहीं भी किसी भी बड़े पार्टी लीडर का आप बयान सुन लीजिए, वो री इलेक्शन की बात ज़रूर करेगा। तो ये सारी चीज़ें जो है वो गोपाल राय जी ने कराई। हालांकि मेरे समझ में ये वाला जो आर्ग्यूमेंट है वो बहुत ज़्यादा नहीं आया कि वो अंदर से इसलिए रिज़ाइन नहीं दिए कि पार्टी बाहर बिखर जाती और वो बाहर आकर के इसलिए रिज़ाइन दिए, ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ये कुछ कैलकुलेशन बैठ नहीं रही है। तो खैर गोपाल राय जी की अपनी बात है। और अगर आप आतिशी जी को देखोगे तो आतिशी बहुत तेज़ी से रैंक्स में ऊपर बढ़ी हैं। 2020 में उन्होंने पहली बार चुनाव जीता और उसके बाद रैंक्स में अभी वो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्टफोलियोज जैसे कि आपका फाइनेंस, पीडब्ल्यूडी, एजुकेशन, ये सारे जो बड़े पोर्टफोलियोज हैं वो अभी atishi marlena arvind kejriwal सरकार में संभाल रही हैं ऑलरेडी, तो बड़ी लीडर हैं। लेकिन इनका नाम कोई ले नहीं रहा था या इनका नाम बताया नहीं जा रहा था कि आतिशी को शायद बनाया जाएगा। लोगों का कहना था कि इसमें शायद सौरभ भारद्वाज को बनाया जाए, कैलाश गहलोत को बनाया जाए या गोपाल राय को बनाया जाए। बट अगर इन तीनों बड़े लीडर्स के ऊपर atishi marlena का नाम रखा है arvind kejriwal जी ने, तो you can understand कि how close confidant she is to arvind kejriwal and Manish Sisodia ji. अब अगर atishi marlena जी का आप इतिहास देखोगे पॉलिटिक्स का तो 2020 में ही आई हैं, नई नहीं है बिल्कुल पॉलिटिक्स में। उसके पहले ये दिल्ली गवर्नमेंट की एजुकेशन डिपार्टमेंट में एडवाइज़र थी और उसके बाद 2020 में इन्होंने पहली बार चुनाव लड़ा और उस चुनाव में ये कालकाजी कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुन करके आ गई। उसके बाद अगर इनकी पढ़ाई लिखाई देखोगे तो ग्रेजुएशन इन्होंने सेंट स्टीफेंस कॉलेज से किया है और इन्होंने बाकी अपनी आगे की पढ़ाई स्कॉलरशिप पर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से करी है। So great scholar and a good leader you can say, जो दिल्ली का सीएम बन रही है। तो मुझे लगता है कि arvind kejriwal जी का अनदर मास्टर स्ट्रोक है अपनी सरकार को बचाने का। सो I hope आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आ गया होगा। वीडियो को एंड करने से पहले unacademy टीम की तरफ से एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है।
देखिए, अगर आप upsc सीएससी के प्रिपरेशन कर रहे हैं और किसी कोर्स लेने की फिराक में हैं तो unacademy आपके लिए एक बहुत बड़ा ऑफर लेकर के आया है। unacademy ने अपना स्कॉलरशिप टेस्ट लॉन्च किया है, unacademy सिविल सर्विसेज चैंपियनशिप नाम से, यूसीएससी नाम से। और इस स्कॉलरशिप में अगर आप बेहतरीन परफॉर्म करते हो, अच्छा परफॉर्म करते हो, तो आपको हमारे कोर्स फीस में 90% तक की स्कॉलरशिप भी मिल सकती है। प्लस इसमें आप एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स भी जीत सकते हो। तो ये टेस्ट ऐसा भी नहीं है कि इसके लिए कुछ आपको पैसे देने हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट ये टेस्ट है और इसका रजिस्ट्रेशन बिल्कुल भी फ्री है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, वहाँ पर जाकर के आप रजिस्टर कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। याद रखिएगा, ये 22 सितंबर को सुबह 11 बजे और शाम के 5 बजे ये टेस्ट होगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर क्लिक करके इस पर आप ज़रूर से ज़रूर फ्री ऑफ कॉस्ट अपना रजिस्ट्रेशन करके ये स्कॉलरशिप टेस्ट लाइव दीजिए ज़रूर से ज़रूर। तो I hope आपको ये पूरा आर्टिकल समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.